कर साथियों मैं वजय और लेकर आगया हूं क्लास 12 के लिए 10 इंपोटेंट अब्जेक्टिव क्वेस्टन जो काफी हेलफुल होगा उनके बोड इचाम के लिए तो चलिए आज का सेट वन है या आप जितने भी क्वेस्टन है सब हम लेकर आये हैं ततो के निशकर्षण के साम सब्सक्राइब मैथ वाई मास्टर जी को और मैं सीरीज देने वाला हूं पूरा एक महीने तक आपके कमेस्ट्री के अबजेक्टिव क्वेस्टन का और साथ ही एक क्वेस्टन आप लोग के लिए भी लेकर आया हूं जिसका एंस्वर आप लोग के करने होंगे कमेंट बॉक जब जल में डाला जाता है तो उसका रंग दूधिया हो जाता है ऐसा किस गैस के कारण होता है तो यह आपका ओप्सन नंबर ए है ओटू ऑक्सिजन के कारण अप्सन नंबर बी है कारबन मोनो अक्साइड के कारण अप्सन नंबर सी है कारबन डायक्साइड के कारण अप्स के कारण होता है चलिरनी अगला कोस्टन देखते हैं अगला कूस्टन है आपका यह फर यशाम में उपस्तीत को गंग का जाता है यह तो इसा ही कोस्टन पूछा जाता है आपके ब॔र्ड उग्जाम में वहедंक सब बोड एक्जाम के किसी न किसी यर में पूछा गया है तो द्यान पूर्बक को देखिए और लास्ट में आपको कोस्चन एक देंगे जिसको हल करके कमेंट बॉक्स में आपको उत्तर लिखना होगा तो चलिए देखते हैं तीन नंबर कोस्चन को दो नंबर में हो जाएगा आपका ये गैंग सही है चलिए तीन नंबर कोस्चन देखते हैं कोपर पाइराइट का सुत्र होता है तो कोपर पाइराइट जितना भी और से हैं इन सब का आप क्या किजिए शुत्र याद करके रखिए क्योंकि इससे तिन चार कोस्चन हर साल पूछा जाता है तो कोपर पाइराइट का सुत्र होता है आपका सो नब्सेयो ovस तूं कर चुछ चलिए चार नंबर कोस्चन देख लेते हैं चार नंबर कोस्चन mais was तो विए अल्यूनियम का आयस्क तो एल्युमूनिया म कंयो ये बहुत बार पुछा होगा है ये बोर्ड फैपर divided question है एलमुणन का ऐसक तो आप आंक मुन के लगा दीजीएगा इस पर बग साइड है चलिए अगला कोस्चन देझते हैं अगला क्योंग आ 최ट प्रॉंडकर सहर माल्य पूछता-व्हाग पूछाओ का question है या सक है इस लिए ये सब question आपके लिए काफि important है exam के द्रृष्टि कोंड से टुवल्थ के लिए तो नहीं देखिए इसका हो जाएगा माला काइट का हो जाएगा आपका Qophar का आयस्क है यह चलिए अगला question देख लेते हैं 6 number question देख लेते हैं 6 number question है लिखित में से कौन सी धातु भूप और पट्टी में परचूर मात्राम पाई जाती है तो यह लगातार बोर्ड में पुछा गया कोस्टन है इसको एकदम आप लोग रट जाएगा याद कर लिजेगा वैसे सब कोस्टन इंपोर्टेंट है इसको द्यान से और कोस्टन चुकि निलिकित में से कौन सी धातु भूप और पती में परचूरता से पाई जाती है तो यह बूप और पूछा गया आपसे शीनेमंबार है तो यह बढूर पैको सिने जाल जाता है मार्करी का एक आयुषक है इसी को सिने बार कहा जाता है यह वोड एक्जाम में पूछा भी है तो दिखले जेए और इसको याद कर लिए निला थोता करासायनिक शूत्र निला थोता करासायनिक शूत्र आपका हो जाएगा यह CUSO4.5H2O, यह हो जाएगा आपका नीला थोधा का सूत्र, यह अभी काफी important question है, तो याद कर लिजिएगा, और 9 number question है आपका, कि NaOH निम्न में से किसे कहते हैं, तो चार option है, आपका option number A है, option number A आपका कास्टिक सोडा लिख रहा है, option number B लिख रहा है, धोबिया सोडा, कास्टिक पोटास, तो पोटास इसमें तो यह नहीं है, देखिए रहे हैं आप लोग, OH है, और इन में से कोई नहीं, D number, तो इसमें आपका A number, जो है न, option correct हो जाएगा कास्टिक सोडा कहा जाता है, NaOH को, चलिए, अगला question है, दस number, दस number question है आपका, डोला माइट खनीज में पाया जाता है, मतलब डोला माइट खनीज में क्या पाया जाता है, डोला माइट खनीज में, जो है, Mg, Magnesium पाया जाता है, डोला माइट खनीज में, Magnesium पाया जाता ह यह दोस नमबर कोस्टन यह दोस ही कोस्टन हम लेकर आये थे और यह 11 नमबर कोस्टन जो है आपके लिए है तो इसको आप लोग ध्यान से देख लिजिए स्क्रीन सोट ले लिजिए निम्न में से किस धातू का सांद्रण जाग प्लोवन बीधी से किया जाता है एक बार और के लिए इतना ही आप कहिएगा तो और मैं कोस्टन बढ़ाऊंगा 15 कोस्टन ले कराऊंगा और प्रती दिन मैं आपको एक सेट दूंगा जिससे आपको वोड एक्जाम 12 के वोड एक्जाम में एक महिना दिन आज से टाइम है एक महिना से दो तीन दिन अधिक तो काफी हेलफफूल होगा आपके लिए ये सब कोस्टन चलिए आज के लिए इतना ही बहुत बहुत धन्याएगा